Hello everyone, I am Nisha Lamba and I welcome you all to our channel Study IQ Judiciary. Odisha में एक हादसा होता है जिसके अंदर दो लोग मिलकर तीन लोगों को जान से मार देते हैं, उनकी हत्या कर देते हैं, उनको मौत के घाट उतार देते हैं। फिर मामला जाता है कोर्ट के सामने और कोर्ट उस मामले की सुनवाई करता है और इन दोनों लोगों को सजा सुनाता है, जिनमें से एक इंसान को मिलती है फांसी की सजा और दूसरे इंसान को मिलती है उम्र कैद की सजा। अब जब किसी भी केस के अंदर अगर फांसी की सजा मिलती है तो हमेशा वो मैटर जाता है हाई कोर्ट के पास। हाई कोर्ट के पास जाने के बाद ही उस फांसी की सजा को कंफर्म किया जा सकता है। कभी भी फांसी की सजा एक इकलौता ट्रायल कोर्ट अपने आप से अपनी मर्जी से नहीं दे सकता। हमेशा मैटर जाएगा हाई कोर्ट के पास और हाई कोर्ट परमिशन देगा, उसके बाद कंफर्मेशन होगी उस डेथ सेंटेंस की। तो जो केस आपके लिए मैं लेकर आई हूं, इस केस के अंदर भी ऐसा ही हुआ कि ट्रायल कोर्ट ने फांसी की सजा दी और जब मामला पहुंचा हाई कोर्ट में तो हाई कोर्ट ने कहा कि जो इस मामले में आपने फांसी की सजा दी है ये फांसी की सजा सही नहीं है। और क्यों नहीं है सही, ये आज की वीडियो में हम समझेंगे। उससे पहले आपको बता दूं कि अगर आप एकलव्य Judiciary फाउंडेशन बैच के अंदर एडमिशन लेना चाहते हैं तो आज आपके पास आखिरी मौका है, क्योंकि ग्रेट लर्निंग डे सेल खत्म हो जाएगी। आज इकतीस अगस्त है और आज ही इस सेल का आखिरी दिन है। ये बैच आपको सिर्फ छब्बीस हजार में आज ही के दिन के लिए मिलेगा। उसके बाद ये सेल खत्म हो जाएगी और प्राइसेस बढ़ जाएंगे। आपको सेल का फायदा उठाना है तो आपको ये जो कोड आपको नजर आ रहा है निशा लाइव, इसका इस्तेमाल करके आपको मिल जाएगा सबसे ज्यादा डिस्काउंट। चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि इस केस के अंदर मेन इशू क्या था। मेन इशू ये था कि जो ट्रायल कोर्ट है, ट्रायल कोर्ट ने जो death penalty की सजा सुनाई है एक कन्विक्ट को, वो जो death penalty की सजा है वो वैलिड है इस केस के अंदर या नहीं। केस का नाम आपको स्क्रीन पे नजर आ रहा है, state of Odisha versus Nabin Dehury. 2024 Odisha high court का दो तीन दिन पहले का ही जजमेंट है जो मैं आपके लिए लेकर आई हूं। तो इसके फैक्ट्स को डिस्कस करते हैं, इस केस के अंदर क्या हुआ था, और फिर हम समझेंगे भारत में death penalty को लेकर क्या प्रिंसिपल्स फॉलो किए जाते हैं, और उसके बाद समझेंगे कि हाई कोर्ट को क्यों लगा कि तीन मर्डर करने के बाद भी यहाँ पे फांसी की सजा जो है वो ज्यादा है, वो अत्यधिक है, वो नहीं होनी चाहिए थी, और उसको उन्होंने बदल दिया। देखिए, पहले तो मैं आपको फैक्ट्स बताती हूँ। इस केस के अंदर नबीन देहुरी जो है वो मेन कन्विक्ट है। नबीन देहुरी ने एक कुल्हाड़ी, जिसको तांगिया बोलते हैं उनकी भाषा में, कुल्हाड़ी की मदद कर लेके उन्होंने गिरिधारी साहू का मर्डर किया। उसका मर्डर करने के बाद वो पहुंचा दूसरी जगह पे, और दूसरी जगह पे जाने के बाद वहां पे उसने पिरोबती बेहरा और सावित्री साहू का भी मर्डर इस कुल्हाड़ी की मदद से ही किया। ये करने में उसकी मदद किसने की थी? हेमानंदा देहुरी ने। तो हेमानंदा देहुरी और नबीन देहुरी दोनों ने ही मिलकर इन तीनों इन लोगों का मर्डर किया है। हेमानंदा देहुरी का क्या रोल था? उसने जब सावित्री साहू पिरोबती बेहरा को बचाने के लिए जा रही थी तो उसने उसको रोक लिया ताकि वो उसको बचा ना पाए, और उसके बाद उसने सावित्री साहू को बाल पकड़ के खींचा ताकि नबीन देहुरी आराम से सावित्री साहू को मार पाए। ये तीनों मर्डर्स करने के बाद जो नबीन देहुरी है, इनफैक्ट तीनों मर्डर्स नहीं, पहला मर्डर करने के बाद, गिरिधारी साहू का मर्डर करने के बाद जब वो इन दोनों को मारने के लिए जाता है तो पहले वो डिक्लेयर करता है कि उनको मार चुका हूं, अब तुम्हें मारूंगा, ठीक है। तो ऐसा डिक्लेरेशन करके ये दोनों लोग मर्डर करते हैं। उसके बाद मामला पहुंचता है ट्रायल कोर्ट में। ट्रायल कोर्ट इस मामले का संज्ञान लेता है और सेक्शन 302 और सबसेक्शन 34 का इस्तेमाल करते हुए इनका कन्विक्शन किया जाता है। सेक्शन 302 आईपीसी का है। अब आईपीसी ऑब्वियसली नहीं आ, हमारा लागू नहीं हो रखा है, आईपीसी हट चुका है, लेकिन आ, जब ये केस हुआ था तब उस टाइम पे आईपीसी ही लागू था, तो इस वजह से पुराने क्रिमिनल लॉज तो पुराने ही लॉज के अकॉर्डिंग गवर्न होंगे। अब ये जो प्रोविजन है 302 अब जा चुका है 103 बीएनएस के अंदर और सेक्शन 34 जा चुका है सेक्शन 3 सबसेक्शन 5 बीएनएस के अंदर, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, कोर्ट ने इनके जो भी एविडेंसेस थे उनको देखने के बाद, एविडेंसेस को स्क्रूटनाइज करने के बाद यहाँ पे दोनों को सजा सुनाई। नबीन देहुरी जो मेन कन्विक्ट है उसको मिली फांसी की सजा और जो हेमानंदा देहुरी है उसको मिली उम्र कैद की सजा। जब भी कोई फांसी की सजा देता है ना कोर्ट, तो ट्रायल कोर्ट अपने आप से सिर्फ अपने कन्विक्शन से फांसी की सजा नहीं दे सकता। ट्रायल कोर्ट को फांसी की सजा सुनाने के बाद वो जो मामला है वो सबमिट करना पड़ता है हाई कोर्ट के सामने, और हाई कोर्ट उसके बाद वहां पे देखता है कि क्या यहाँ पे डेथ सेंटेंस दिया गया है वो ठीक है या नहीं। अगर हाई कोर्ट को ठीक लगता है तो हाई कोर्ट डेथ सेंटेंस को कंफर्म कर देता है। अगर हाई कोर्ट को लगता है कि जो ये सेंटेंस दिया गया है वो ठीक नहीं है तो हाई कोर्ट उसको चेंज कर सकता है, ठीक है। तो इसी तरह से, और ये जो आपको मैंने रूल बताया, ये रूल कहाँ दे रखा है? सेक्शन तीन सौ, three hundred sixty six, तीन सौ छियासठ सीआरपीसी के अंदर दे रखा है। और अब सीआरपीसी तो नहीं है, तो अब इसकी जगह जो ये रूल है ये जा चुका है सेक्शन 407 बीएनएसएस के अंदर। जैसा कि मैंने बताया ये केस डिसाइड अब हुआ है, केस बिल्कुल नया है, लेकिन पुराने फैक्ट्स है ना, तो इस वजह से पुराने लॉज के अकॉर्डिंग गवर्न होगा, ठीक है। तो यहाँ पे अब ये प्रोविजन 407 बीएनएसएस के अंदर जा चुका है, ठीक है। तो अब जब ये हाईकोर्ट में मामला पहुंचा और अपील भी गई थी इन दोनों कन्विक्ट्स की तरफ से, हाईकोर्ट के सामने अपील भी गई थी, तो हाईकोर्ट ने इस केस को पेरुजल किया और उसके बाद डिसाइड किया, यहाँ पे क्या फैसला दिया वो हम अभी समझ ही रहे हैं, ठीक है। तो इसके अंदर क्या हुआ था कि जो भी एविडेंसेस वगैरह देखे ना, उसको एविडेंसेस देखकर मैं आपको बैकग्राउंड बता देती हूँ कि हुआ क्या कि ये जो एक्यूज्ड, जो विक्टिम्स हैं और जो कन्विक्ट हैं, उनके बीच में आपस में चल रहा था प्रॉपर्टी को लेकर डिस्प्यूट। इनके बीच में केसेस चल रहे थे, दो तीन सिविल केसेस इनके बीच में पेंडिंग थे, और उसमें जो डिक्री आई थी ना, वो डिक्री जितनी भी डिक्री आ चुकी थी उन केसेस के अंदर, वो डिक्री जो आई थी वो पिरोबती बेहरा के फेवर में आई थी। और जब उसके फेवर में डिक्री आई तो इस वजह से ये जो कन्विक्ट्स हैं ये बहुत ज़्यादा अपसेट थे, बहुत ज़्यादा परेशान थे और वो उस चीज़ का बदला लेना चाहते थे, इस वजह से उन्होंने इसका, इनका मर्डर किया, ठीक है। तो यहाँ पे ये है इसकी कहानी। और उसके बाद यहाँ पे ये भी पता चला कि ऑब्वियसली यहाँ पे प्री मेडिटेशन भी था, क्योंकि इसकी जो मेंटल स्टेट है बैकग्राउंड से पता चलता है ना, यहाँ पे मोटिव था, पहले से सोच के इसने मर्डर किया है, प्री प्लान्ड मर्डर था। ऐसा नहीं है कि आपको गुस्सा आया और ग्रेव एंड सडन प्रोवोकेशन में आपने मर्डर कर दिया या आपने सेल्फ डिफेंस में मर्डर कर दिया, प्री प्लान करके यहाँ पे मर्डर किया गया था, ठीक है।
तो ये तो हो गई कहानी इस मर्डर की। अब हम समझते हैं death penalty को लेकर क्या कानून हम फॉलो करते हैं इंडिया के अंदर। देखो, death penalty को हम capital punishment भी कह सकते हैं और जो capital punishment है, बहुत सारे देश जो हैं capital punishment को अबॉलिश कर चुके हैं, वहां पे अब capital punishment नहीं दिया जा सकता है। लेकिन इंडिया के अंदर capital punishment अभी भी दिया जाता है। ये हाईएस्ट फॉर्म ऑफ punishment है इंडिया में, मतलब इससे ऊपर की punishment इंडिया में नहीं है। यही एक हाईएस्ट फॉर्म ऑफ punishment है जो इंडिया में दी जा सकती है। लेकिन किन केसेस के अंदर दी जा सकती है? क्या हर केस में जहां पे मर्डर किया गया है, रेप किया गया है या कोई और ज्यादा ग्रेव ऑफेंस किया गया है, क्या हर केस में हम लोग death penalty देते हैं? ऐसा नहीं है। तो इसी के रिगार्डिंग एक बार हम लॉ को समझते हैं कि क्या लॉ है इसके अंदर। ये जो है ना death penalty सिर्फ और सिर्फ डेटरेंट इफेक्ट देने के लिए। डेटरेंट इफेक्ट का मतलब क्या होता है? ताकि लोगों के अंदर भय पैदा हो सके। जैसे अभी कोलकाता का जो रेप केस हुआ है, कितना ज्यादा ग्रूसम है कि पूरी जो हमारी भारत की, भारत का समाज है, पूरा भारत का समाज एक तरह से बहुत ज्यादा शॉक में है कि इतनी दरिद्रता भी हो सकती है किसी इंसान के अंदर। इसी तरह से पहले निर्भया वाला कांड हुआ था। जब ऐसे ऑफेंसेस होते हैं ना, इन ऑफेंसेस के अंदर दिया जाता है death penalty. लेकिन यहाँ पे जो ये तीन मर्डर्स हुए हैं, क्या तीन मर्डर्स कम है फांसी की सजा देने के लिए? यही सवाल यहाँ पे उठ के आ रहा है, राइट? तो देखो, अब यहाँ पे जो death penalty है इंडिया में, डेटरेंट इफेक्ट, डेटरेंट इफेक्ट वाली बात बता रही थी मैं आपको। डेटरेंट इफेक्ट का क्या मतलब है? ताकि लोगों के मन में डर आए कि अगर आपने ऐसा किया तो आपको जान से मार दिया जाएगा। अब ये जो डेटरेंट इफेक्ट है ये इफेक्टिव है नहीं है, मतलब लोगों के मन में ये डर बैठता है नहीं बैठता, ये तो एक डिबेट का सवाल है, क्योंकि बहुत लोग इसके फेवर में डिबेट करते हैं और बहुत जो थिंकर्स हैं उनका कहना है कि नहीं, यहाँ से कोई डेटरेंट इफेक्ट नहीं होता है और death penalty is not the solution, फांसी की सजा नहीं दी जानी चाहिए। तो दोनों के अलग अलग ओपिनियन है, ठीक है, जो इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। Death penalty का अगर नाम आपके सामने आया है तो आपको ये तीन केसेस तो पता ही होने चाहिए। पहला केस इसमें है Jagmohan versus state of UP का, ठीक है। स्टेट ऑफ यूपी, इस जजमेंट के अंदर आर्टिकल 21 के तहत इसकी कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी को चैलेंज किया गया था, बट कोर्ट ने कहा था कि नहीं, ये जो death penalty है ये अलाउड है इंडिया में, ये कॉन्स्टिट्यूशनल है, अल्ट्रा वायर्स नहीं है और इस वजह से ये अभी भी दी जा सकती है। उसके बाद देखना है Bachan Singh versus state of Punjab का 1980 का सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है। ये भी एक लैंडमार्क जजमेंट है जिसके अंदर एक रेयरेस्ट ऑफ रेयर केसेस वाला प्रिंसिपल ले डाउन किया गया था। इसका कहने का मतलब ये है कि हर सीरियस ऑफेंस के अंदर, हर ग्रूसम ऑफेंस के अंदर death penalty नहीं दी जा सकती है। Death penalty दी जाएगी रेयरेस्ट ऑफ रेयर केस, मतलब कोई एक आधा ही केस ऐसा आएगा जहां पे फांसी की सजा दी जा सकती है कि वो इतना खराब है, इतना खराब है कि उसने पूरी जो हमारा समाज है उसकी जो कॉन्शियंस है उसको एक तरह से झंझोड़ के रख दिया है। ऐसे केसेस के अंदर तो death penalty दी जा सकती है, लेकिन हर सीरियस, हर रेप के ऑफेंस में, हर मर्डर के ऑफेंस में, या फिर हर किडनैपिंग या फिर जो स्टेट्स के रिगार्डिंग जो ऑफेंसेस हैं, हर केस के अंदर death penalty नहीं दी जा सकती है।
ठीक है, तो ये इस केस के अंदर बोला गया था। फिर उसके बाद नेक्स्ट जजमेंट आया था Machhi Singh versus state of Punjab 1983 का जजमेंट। इस जजमेंट के अंदर बताया गया था कि रेयरेस्ट ऑफ रेयर केस कौन से होते हैं। रेयरेस्ट ऑफ रेयर केस वो होते हैं जो इतने ज्यादा इनह्यूमेन होते हैं कि हम सोच भी नहीं सकते कि कोई इंसान ऐसा कर सकता है। इतने ब्रूटल होते हैं, इतने गलत तरीके से, इतने ज्यादा डायबॉलिकल तरीके से कर, जब वो ऑफेंसेस किए जाते हैं, किस तरह से ऑफेंस को अंजाम दिया गया है उसको देखकर डिसाइड किया जाता है कि ये ऑफेंस जो है वो रेयरेस्ट ऑफ रेयर केस के अंदर आएगा या नहीं आएगा। ठीक है, तो ये जो प्रिंसिपल्स हैं इनको ध्यान में रखते हुए कोर्ट क्या करता है ना कि कोर्ट एग्रावेटिंग और मिटिगेटिंग सर्कमस्टांसेस दोनों को देखता है। ये क्या है, what is aggravating circumstance, what is mitigating circumstance. देखो, एग्रावेटिंग सर्कमस्टांस वो होता है जिससे कि उसकी पनिशमेंट, मतलब जो सर्कमस्टांसेस, ऐसे हालात जो कन्विक्ट के खिलाफ हों, मतलब जैसे कि जो निर्भया वाला केस था, एग्रावेटिंग सर्कमस्टांस वहां पे क्या थे कि उन्होंने आ, उसके जो भी उसका प्राइवेट पार्ट था वहां पे रॉड इंसर्ट किया, उसके जो डाइजेस्टिव ऑर्गन्स हैं वो भी अफेक्ट हो गए थे, वो भी बाहर आ गए थे, इतने इतने ब्रूटल तरीके से, इतने इनह्यूमेन तरीके से, ये एग्रावेटिंग सर्कमस्टांस है। मिटिगेटिंग सर्कमस्टांस क्या हो सकता है? मिटिगेटिंग सर्कमस्टांस हो सकता है कि जैसे उनमें से एक जो कन्विक्ट था जिसको फांसी की सजा नहीं हुई थी, वो उसका मिटिगेटिंग सर्कमस्टांस क्या था कि वो अभी भी जुवेनाइल था। ठीक है, तो ऐसे जो सर्कमस्टांसेस हैं उनको ध्यान में, मिटिगेटिंग जो कन्विक्ट के फेवर में हो, एग्रावेटिंग जो कन्विक्ट के खिलाफ हो। ठीक है, तो यहाँ पे भी कोर्ट ने यही कहा था इस केस के अंदर, ओडिशा हाई कोर्ट का कहना था कि यहाँ पे जो ये केस हुआ है बेशक तीन मर्डर हुए हैं, लेकिन जो ट्रायल कोर्ट है उसका काम है एग्रावेटिंग और मिटिगेटिंग सर्कमस्टांसेस को बैलेंस करने का। तो इस केस में कोर्ट ने कहा कि यहाँ पे जो डेथ सेंटेंस दिया गया है वो ज्यादा है, unwarranted है, डिस्प्रोपोर्शनेट है। ऐसा क्यों कहा, वो रीजनिंग देखते हैं हम बस। देखो यहाँ पे क्या है, कोर्ट ने इस जब ये आर्गुमेंट चल रहा था ना कि death penalty देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, तो कोर्ट ने ना जो जेल के सीनियर सुपरिटेंडेंट है उनसे कुछ इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने का उनको ऑर्डर दिया। ठीक है, और उसके अंदर क्या क्या इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने के लिए बोला गया कि भाई जो ये एपेलेंट कन्विक्ट है, मतलब जो नबीन देहुरी है जिसके डेथ सेंटेंस की बात की जा रही है, इसके पहले पास्ट लाइफ देखो कि कैसे ये मर्डर करने से पहले कैसे रहता था, ठीक है, इसकी क्या साइकोलॉजिकल कंडीशन थी, उसके बाद वो कैसे रहता है, तो उसके कंडक्ट के को लेकर इंफॉर्मेशन दो। ठीक है, उसके बाद ये भी बोला गया था कि जो प्रोबेशन ऑफिसर है उसकी असिस्टेंस ली जानी चाहिए और साइकोलॉजिकल या जेल के में जो डॉक्टर है उसकी जो असिस्टेंस है वो ली जानी चाहिए, जिससे कि पता लगाया जा सके कि इसकी मेंटल स्टेट क्या है।
उसके बाद ये जब डिटेल्स आई, जब ये सब आया ना, ये रिपोर्ट बन के आई, जो डेटा मंगवाया गया था, वो डेटा जब कोर्ट के सामने आया तो पता चला कि ये जो कन्विक्ट है उसके तो विलेजर्स के साथ काफी अच्छे रिलेशंस हैं। इनफैक्ट जो ये ऑफेंस किया था, ऑफेंस करने के बाद जो उसका पोस्ट कन्विक्शन कंडक्ट है वो भी अच्छा है, उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस प्रॉब्लम क्या हुई थी कि इनका ना एक बहुत लंबा एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी के ऊपर डिस्प्यूट चल रहा था, मतलब काफी लंबे समय से इनका एक डिस्प्यूट चल रहा था आपस में, जिसकी वजह से बहुत ज्यादा परेशान था ये, और उसकी वजह से उसको मेंटल ट्रॉमा हो रहा था और उसको कंट्रोल करने के लिए दवाइयां भी ले रहा था, ठीक है। और क्योंकि ये बहुत ज्यादा मतलब एक रूरल बैकग्राउंड से आ रहा है और इकोनॉमिकली पुअर बैकग्राउंड से आ रहा है और इसका जो लीगल बैटल जमीन को लेकर चल रहा था उसमें वो हार गया था, तो वो काफी हताश हो गया था और उसको शायद कोई और चारा नजर नहीं आया, इस वजह से उसने ये ऑफेंस कर दिया। तो कोर्ट ने कहा कि अगर हम इन सर्कमस्टांसेस को देखें तो कन्विक्ट के फेवर में काफी मिटिगेटिंग सर्कमस्टांसेस हैं। ऐसे सर्कमस्टांसेस को के होते हुए हम ये नहीं कह सकते कि ये जो केस है ये रेयरेस्ट ऑफ रेयर केस है। कोर्ट ने कहा कि जस्ट because किसी इंसान ने तीन मर्डर किए हैं तो उसको हम रेयरेस्ट ऑफ रेयर केस में नहीं डाल सकते हैं। कोर्ट ने यह भी कहा था कि देखो जो हमारा समाज है, जो हमारी सोसाइटी है, वो ये चाहेगी, वो कोर्ट से एक्सपेक्ट यही करेगी कि अगर किसी इंसान ने तीन मर्डर किए हैं जिसमें से दो महिलाओं का भी मर्डर किया है, तो ऐसे में उस इंसान को फांसी की सजा मिलनी चाहिए। लेकिन कोर्ट का कहना था कि कोर्ट को ऑब्जेक्टिव होना पड़ेगा, कोर्ट समाज की जो समाज में धारणाएं चल रही हैं उनसे अपने आप को इन्फ्लुएंस होने नहीं दे सकता है। कोर्ट को ऑब्जेक्टिवली देखना पड़ेगा कि क्रिमिनल कौन है, उसने क्या अपराध किया है, उसका जो अपराध है क्या वो रेयरेस्ट ऑफ रेयर में आ रहा है या नहीं आ रहा, क्या उसके फेवर में कोई मिटिगेटिंग सर्कमस्टांस है। अगर ऐसे सर्कमस्टांस, अगर ये सारी की सारी जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो फुलफिल होती हैं, उस केस के अंदर फांसी की सजा दी जा सकती है, अदरवाइज फांसी की सजा नहीं दी जा सकती। यही कारण था कोर्ट का कि ऐसे केसेस में अगर आप फांसी की सजा दे रहे हो तो वो unwarranted है, वो डिस्प्रोपोर्शनेट है, ठीक है। ये एक स्टेटमेंट कोर्ट ने दिया था। We are of the view that public opinion or society's expectation may be to confirm death sentence of appellant Nabin Dehuri, since it is a case of triple murder and two deceased were ladies. But it must be remembered that such opinion or expectation is neither an objective circumstance relating to crime nor the criminal, and therefore this court must exercise judicial restraint and play a balancing role. तो यही एक कोर्ट के ऊपर ड्यूटी है, कोर्ट को एक बैलेंसिंग रोल प्ले करना है, कोर्ट को इन्फ्लुएंस नहीं होना है समाज में लोग क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं, कोर्ट को ऑब्जेक्टिवली जस्टिस डिलीवर करना है, ठीक है। ऑब्वियसली एक ये चीज भी है कि समाज में हम धारणाएं बना लेते हैं, हम धारणाएं बनाते हैं उन चीजों के बेसिस पे जो हमारे सामने आती हैं, बट जब कोर्ट न्याय करने बैठता है ना तो कोर्ट सारी की सारी चीजों को कंसिडर करते हुए न्याय देता है, ठीक है। तो कोर्ट का काम ये नहीं होता है कि कोर्ट समाज की जो बातें हैं उनको फॉलो करते हुए डिसीजन देगा।
कोर्ट का काम होता है कि जो एविडेंसेस सामने हैं उन एविडेंसेस को अच्छे से स्क्रूटनाइज किया जाए और बैलेंस बनाया जाए और उसके बाद जो जस्टिस है वो डिलीवर किया जाए, ठीक है। फिर इस मामले में जो death penalty नबीन देहुरी को मिली थी उसको हटाकर उम्र कैद किया गया और कोर्ट ने क्लैरिफाई किया कि उम्र कैद का मतलब ये नहीं होता है कि चौदह साल हो गया और उसके बाद आप चले जाओ, नहीं, उम्र कैद का मतलब है कि अब जब जितनी भी आपकी जिंदगी बची है आप कैद में ही निकालेंगे, ठीक है। दूसरा, कोर्ट ने सरकार को ऑर्डर दिया कि जो ये विक्टिम्स हैं, इन विक्टिम्स के जितने भी परिवार वाले जो इनके रिश्तेदार हैं उनको कंपनसेशन दी जाए, मतलब बेसिकली इनके जो बच्चे हैं उनको कंपनसेशन दी जाए और ऐसा करके उनको उनके साथ थोड़ा सा एक तरह से विक्टिम कंपनसेशन स्कीम में उनको कुछ तो एक वो मिले ना आश्वासन, इसके लिए उनको कंपनसेशन दी गई थी, ठीक है। अब बात करते हैं एकलव्य judiciary 2.0 फाउंडेशन बैच की। मैंने बताया था आपको कि ग्रेट लर्निंग डे सेल चल रही है जिसकी वजह से एक कोर्स आपको सिर्फ छब्बीस हज़ार में मिल रहा है, लेकिन ये जो ऑफर है ये आज आज तक के लिए ही वैलिड है। रात को 12 बजे ऑफर खत्म हो जाएगा। तो अगर आपने अब तक एडमिशन नहीं लिया है आप एडमिशन ले सकते हैं। बिफोर टेलिंग यू, इससे पहले कि मैं आपको ये बताऊं कि इस बैच में आपको क्या-क्या मिल रहा है, मैं तीन इसके अमेजिंग फीचर्स आपको बता देती हूँ, उसके बाद आपको बताऊंगी इस बैच में क्या-क्या मिल रहा है। देखो, अगर आपने इस बैच में एडमिशन लेकर दो साल के अंदर प्रीलिम्स क्लियर कर लिया ना, तो आप अपनी फीस का पचास परसेंट पैसा ले जाओ। छब्बीस हज़ार में कोर्स खरीदो, तेरह हज़ार रुपये वापस प्रीलिम्स क्लियर करती, ठीक है। जैसे ही आपका मेन्स क्लियर हुआ, मेन्स क्लियर करके आप छब्बीस हज़ार सारे के सारे लेके जाओ, तेरह हज़ार एक्स्ट्रा हमसे लेके जाओ, ठीक है। तो इसमें तो आपका डबल फायदा हो रहा है। और उसके अलावा यहाँ पे आपको मिल रही है सक्सेस अश्योरेंस। सक्सेस अश्योरेंस का मतलब ये है कि आपको हम इस तरह से पढ़ाएंगे, इस तरह से हमने पूरा कोर्स प्लान किया है कि आपका एग्जाम ज़रूर निकलेगा। किसी रीज़न की वजह से आपका एग्जाम रह जाता है तो ऐसे में हम आपको एक साल की एक्स्ट्रा वैलिडिटी दे देंगे, ठीक है। कई बार होता है कि हम एग्जाम देने गए हैं और उस दिन का हमारा लक अच्छा नहीं था या हमारा पेपर छूट गया, कुछ भी, और आपको एक्स्ट्रा असिस्टेंस चाहिए, तो आपको एक साल की एक्स्ट्रा वैलिडिटी मिलेगी। अब एक साल की एक्स्ट्रा वैलिडिटी का क्या मतलब है, पहले से क्या वैलिडिटी है? पहले से जो हमारी वैलिडिटी है वो है कि आप जो एडमिशन लेंगे उसके दो साल तक आपका बैच वैलिड रहेगा, लेकिन दस से बारह महीने में हम आपका पूरा सिलेबस खत्म करा देते हैं। दस से बारह महीने में पूरा सिलेबस खत्म हो जाएगा और उसके बाद आप हमारे साथ अपनी तैयारी वैसे कर सकते हैं, सेल्फ स्टडी, टेस्ट वगैरह ये सब, ठीक है। तो इस बैच के अंदर आपको प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू तीनों ही स्टेजेस की तैयारी कराई जाती है। इसमें सारे मेजर लॉज आ जाएंगे आपके, minor laws, local laws, English, Hindi, आपका पूरा स्टैटिक जीके का पोर्शन, करंट अफेयर्स का पोर्शन, जिसमें आपके लीगल करंट अफेयर्स भी कवर हो रहे हैं, जनरल करंट अफेयर्स भी कवर हो रहे हैं। तो मतलब Judiciary के पॉइंट ऑफ व्यू से पेपर में जो भी आ रहा है वो सब यहाँ पे कवर हो रहा है, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पे आपको हर क्लास जो आपकी पहले तो ये क्लासेस जो हैं वो लाइव क्लासेस हैं, अपने घर बैठ के अपने फोन लैपटॉप की स्क्रीन पर आपको कहीं एडमिशन लेने की, आपको बस यहाँ एडमिशन लेना है, अपने घर बैठ के क्लासेस अटेंड करनी है, आपको कहीं पे शिफ्ट होने की जरूरत नहीं है, ठीक है। आपको कोई एक्स्ट्रा एडिशनल चार्जेस लेने की, उठाने की जरूरत नहीं है, ठीक है।
ये जो क्लासेस हैं चार से छः और छः से आठ के टाइम स्लॉट में होती हैं, रोज़ होती हैं चार, और आपको मंडे टू सैटरडे आपकी क्लासेस होती हैं, संडे आपका ऑफ रहता है, ठीक है। ये जो क्लासेस होती हैं इसमें आप अपने फैकल्टी के साथ मैसेजेस भेज के और लाइव चैट का आपको ऑप्शन मिलता है वो, और एक आपको अपना माइक अनम्यूट करने का ऑप्शन मिलता है, हैंड रेज करने का ऑप्शन मिलता है, स्क्रीन पे आप क्लिक कर सकते हैं और फिर फैकल्टी आपको अनम्यूट करके आपके डाउट को पूछ लेगा, ठीक है। तो आप वर्बली भी कनेक्ट कर सकते हैं, मैसेजेस के थ्रू भी कनेक्ट कर सकते हैं। तो एक लाइव क्लास वाला माहौल यहाँ पे आपको मिल रहा है। प्लस हर क्लास में आपको मिल रहे हैं hand written notes, Hindi English दोनों में मिल रहे हैं। हर सब्जेक्ट के साथ, हर क्लास के साथ आपको 10 से 12 क्वेश्चंस मिलते हैं एमसीक्यूज के, जो आपको प्रीलिम्स के लिए तैयार करते हैं। हर संडे को आपको मेंस का क्वेश्चन मिलता है जो आपको तैयार करता है मेंस के लिए, ठीक है। तो मेंस आंसर राइटिंग का क्वेश्चन मिल गया जिससे आप आंसर लिखते हो और हमें भेजते हो, हम आपके आंसर को चेक करते हैं। तो आप खुद ही हिसाब लगा लो कि कितने क्वेश्चन आपकी तैयारी के साथ ही हो जाएंगे, मेंस के भी और प्रीलिम्स के भी, ठीक है। इसके अलावा आपके इंटरव्यू की भी तैयारी होती है, मॉक सेशंस होते हैं, रिटायर्ड जजेस यहाँ पे कंडक्ट कराते हैं। अपार्ट फ्रॉम that जब भी किसी स्टेट का प्रीलिम्स आता है तो हम क्रैश कोर्स लॉन्च करते हैं, उसमें उस स्टेट का पूरा का पूरा सिलेबस रिवाइज कराया जाता है, ठीक है। तो वो भी क्रैश कोर्स आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। जितने भी क्रैश कोर्सेज होंगे, N number of crash courses आपको सब फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगे। आपका जो भी मॉक्स, जो भी मेंस आएगा उसके भी मॉक सेशंस होंगे, प्रीलिम्स के छह मॉक्स हैं, मेंस के छह मॉक्स हैं, फिर इंटरव्यू के मॉक इंटरव्यूज हो गए, ठीक है। तो ये सारा का सारा जो प्लान है ना वो इस तरह से बनाया है कि कोई भी कमी ना छूटे कहीं पे भी, आपको सारा अपडेटेड मटेरियल मिल रहा है। और ये जो आपको और क्रक्स नोट्स भी मिल रहे हैं वो आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में मिल रहे हैं। तो मतलब आपको हैंड रिटन नोट्स मिल रहे हैं, क्रक्स नोट्स मिल रहे हैं, एमसीक्यूज मिल रहे हैं, मेंस आंसर राइटिंग के क्वेश्चंस, आपके मॉक सेशंस हो गए, आपके क्रैश कोर्सेज हो गए। तो कितना कुछ आपको मिल रहा है सिर्फ छब्बीस हजार में, ठीक है। और दो साल की आपकी वैलिडिटी है ही, प्लस एक साल की एक्स्ट्रा वैलिडिटी अगर एग्जाम क्लियर नहीं हुआ तो, ठीक है। अश्योरेंस आपको मिल रहा है, इससे ज्यादा और क्या चाहिए। अब इसके अंदर अगर आपको एडमिशन लेना है ना तो आपको ये एडमिशन लेना कैसे है वो मैं आपको बता देती हूँ। देखो, आपको जाना है गूगल पे, गूगल पे जाके आपको टाइप करना है study I Q judiciary. जैसे ही आप study I Q judiciary type करेंगे आपको पहला ही ऑप्शन नजर आएगा, आपको इस पे करना है क्लिक, ठीक है। आपको यहाँ सामने दिख रहा है Eklavya two point O judiciary live foundation batch, यहाँ पे आपको करना है क्लिक। ये आपको बत्तीस हजार पाँच सौ का कोर्स दिख रहा है, पर क्यों? मैंने आपको बताया था ना आपको कोड का इस्तेमाल करना है। तो कोड का इस्तेमाल करने के लिए आपको यहाँ पे देखना है, यहाँ पे नीचे लिखा है ऐड प्रोमो कोड। जैसे ही आप ऐड प्रोमो कोड पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आएगा add coupon code. Add coupon code पे क्लिक करके आपको टाइप करना है Nisha live. Nisha live type करके आपको करना है अप्लाई। जैसे ही आप अप्लाई करेंगे आप देखेंगे आपको इंस्टेंटली साढ़े छः हज़ार का डिस्काउंट मिल गया और ये कोर्स आपको मिल गया कितने का, छब्बीस हज़ार का, ठीक है। तो अब आपको अगर जो पीपीटी मैंने आपको दी थी उस पीपीटी में आपको वो चाहिए, मतलब जो टॉपिक मैंने आपको समझाया उसकी पीपीटी चाहिए, तो वो आपको कहाँ मिलेगी? आप मुझसे कनेक्ट करना, अगर आपको एडमिशन के रिगार्डिंग अगर कुछ पूछना है तो वो कहाँ पे पूछेंगे आप मुझसे? मैं आपको अपनी इंस्टाग्राम की और Telegram की डिटेल शेयर कर देती हूँ।
Nisha underscore Lamba zero seven, this is my Instagram handle. यहाँ पे आप मुझसे कनेक्ट कर सकते हैं, मेरे को मैसेज कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे मैं legal updates भी कुछ ना कुछ शेयर करती रहती हूँ, तो यहाँ पे आप उनको भी देख सकते हैं। और निशा अंडरस्कोर लांबा फिफ्टीन इलेवन पे मैं अपनी पीपीटी शेयर करती हूँ और अपनी यूट्यूब वीडियोस के लिंक शेयर करती हूँ, तो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं उनको। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, धन्यवाद।